परंतु उन पिछले दिनों का स्मरण करो जिनमें तुम ज्योति पाकर दुखों के बड़े संघर्ष में स्थिर रहे। कभी कभी तो यूं कि तुम निंदा और कलेश सहते रहे, तुम्हारा हुए तमाशा बने, और कभी यूं कि तुम उनके साझी हुए जिनकी दुर्दशा की जाती थी, क्योंकि तुम कैदियों के दुख में दुखी हुए और अपनी संपत्ति के आनंद से लुटने दी, यह जानकर कि तुम्हारे पास एक भी उत्तम और सर्वदा ठहरने वाली संपत्ति है। इसीलिए अपना हियाव न छोड़ो, क्योंकि उसका प्रतिफल बड़ा है। क्योंकि तुम्हें धीरज धरना अवश्य है, ताकि परमेश्वर की इच्छा पूरी करके तुम प्रतिज्ञा का फल पाओ। ये इब्रानियों की कलीसिया को लिखा हुआ एक पत्र है और कुछ लोग इसके लिखने वाले के बारे में बोलते हैं कि ये अपोलोस ने लिखा है, कुछ लोग मानते हैं कि ये लूक ने लिखा है। अलग अलग थियोलॉजियंस अलग अलग बातें मानते हैं, मगर मेरे लिए ये एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग लेटर है जो फेथ के बारे में है। जो इब्रानियों का चर्च था वो एक पर्सिक्यूटेड चर्च था। उस चर्च के अंदर प्रभु यीशु के ऊपर विश्वास रखने की वजह से, जैसा आपने देखा, लोगों को जेल में डाला जा रहा था, उनका सोशल बॉयकॉट किया जा रहा था, उनको उनकी संपत्तियां लूटी जा रही थी और वो संपत्तियां सारी लूट के सैनहेड्रिन को दे दी जाती थी और लोग खुशी खुशी इस सारे सताव को झेल रहे थे और इसके बीच में परमेश्वर की महिमा हो रही थी। अगर हम में से कुछ लोग देखें तो हम में से हर कोई किसी ना किसी test में आज पड़ा हुआ है। शायद कुछ लोग बीमार हैं, शायद कुछ लोग रिश्ते के अंदर स्ट्रेस में से जा रहे हैं, कुछ लोगों को पैसे की कमी है, कुछ लोग और किसी बातों में फंसे हुए हैं। सो हर कोई एक test में से होकर गुजर रहा है। और जब मैं इस वचन को देख रहा था, सो परमेश्वर कहता है कि हमारी प्रतिज्ञा, जो फल, जो प्रतिज्ञा का फल है, जो वाचा हमने परमेश्वर से बांटी है, वो प्रतिज्ञा का जो फल है, दैट वो सबसे परे है, that is above all. You know, we can go through a lot of stuff for that one thing, that the covenant that God has made with us shall come to pass. Hallelujah. And when I was looking at the life of Abraham, जब हम अब्राहम की जिंदगी को देखते हैं और वो हमारे विश्वास के पिता हुए, जब हम इब्रानियों के हॉल ऑफ फेथ के अंदर जाते हैं तो वहां पर अब्राहम का नाम बड़े बड़े अक्षरों में मेंशन किया गया है। और जब हम अब्राहम की जिंदगी को देखते हैं, वो हमारे जैसा ही एक साधारण मनुष्य था और उसने अपनी जिंदगी की मुश्किलों को फिक्स करने के लिए एक अजीब सा ही रास्ता इख्तियार किया। उसने अपनी बुद्धि का सहारा लिया और सारे लोगों को कहानी मालूम है कि अब्राहम को एक बेटा प्रॉमिस किया गया था और उसकी उम्र 100 साल हो चली थी जब तक उसको बेटा नहीं हुआ। तो उसने अपनी पत्नी के कहने पर हाजरा के साथ एक बेटा किया और उसके बाद जो कंफ्यूजन फैली और जो उसके घर में एक सताव का माहौल हुआ, एक झगड़े का, एक टेंशन का माहौल हुआ, ये सभी को मालूम है। और it went on to some other stuff. मगर परमेश्वर ने अब्राहम का साथ नहीं छोड़ा और परमेश्वर ने अब्राहम को इसहाक से ब्लेस किया। और जब इसहाक आता है और इसहाक अपनी जवानी के एकदम चरम सीमा पर होता है, तो परमेश्वर की आवाज अब्राहम को मिलती है और कहता है कि अपने बेटे को बलिदान करके चढ़ाओ। अब्राहम अगले ही सवेरे, Bible बड़े क्लियरली मेंशन करती है, अगले ही सवेरे अपने बेटे को, एक गधे को और एक नौकर को लेता है परमेश्वर के सामने अपने बेटे को चढ़ाने के लिए। मजेदार बात थी कि जब मैं अब्राहम के बारे में सोचता हूं कि उसके पास Bible नहीं थी, उसके पास कोई रिटन वर्ड ऑफ गॉड नहीं था, मगर उसके पास परमेश्वर के साथ बिताया हुआ एक एक्सपीरियंस था। उसका लाइफ फेथ के ऊपर बिल्ड था। ही उसके पास कोई टीचिंग नहीं थी, उसके पास कोई चर्च नहीं था, उसके पास कोई पादरी नहीं था, उसके पास कोई हेल्प नहीं था। The only help that he had was God himself. और ओबीडियंस जो आता है, ओबीडियंस एक दिन में आदमी कल्टीवेट नहीं कर सकता। ओबीडियंस को कल्टीवेट करने के लिए बहुत सालों का एक रिलेशनशिप चाहिए। एंड अब्राहम के पास वो रिलेशनशिप था। अगले ही सवेरे without any debate, without any doubt, वो अपने लड़के इसहाक को लेता है, जवान लड़के इसहाक को लेता है और परमेश्वर की तरफ बढ़ चलता है जहां पे परमेश्वर ने उसको बलि करने के लिए कहा। Bible बताती है कि वो उस पहाड़ के नीचे पहुंचते हैं और वो अपने गधे को वहां छोड़ता है और अपने नौकर को भी वहीं छोड़ देता है, क्योंकि हर जगह पे हर किसी को आप ले जा नहीं सकते। कुछ जगहों पर आपको अकेले ही चढ़ना पड़ता है, कुछ खास लोगों के साथ ही चढ़ना पड़ता है, क्योंकि जब test आता है, जो बहुत सारे लोग हैं आपसे पीछे रह जाएंगे। क्योंकि जब आप test में से होकर गुजर रहे हैं, मुसीबत में से होकर गुजर रहे हैं, तो आपको मालूम चलेगा आपके साथ कौन है, आपके साथ कौन नहीं है। परमेश्वर का कलाम कहता है, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा, कभी नहीं त्यागूंगा। अब्राहम उस कॉन्फिडेंस के साथ, अब्राहम को रिजरेक्शन का नहीं मालूम था कि परमेश्वर किसी की जिंदगी वापस कर देता है, मगर उसके पास कॉन्फिडेंस था। वो अपने नौकर को बोलता है, मैं, मेरा बेटा परमेश्वर की आराधना करके हम वापस लौट आएंगे। इसको बोलते हैं फेथ, टेस्टिंग टाइम के अंदर फेथ। हम में से बहुत लोगों ने बारे में पढ़ा है, हिस्ट्री की क्लास में हमने बहुत कुछ पढ़ा है, मगर पहली बार हम उस अध्याय का हिस्सा बने हैं जब हम हिस्ट्री बना रहे हैं। अगर आज से अगर प्रभु यीशु को आने में 100 साल लगे तो ये हिस्ट्री के अंदर हम लोग होंगे कि हमने इस वायरस का सामना किया, इस test का सामना किया और हम बाहर निकल आए। कुछ दिनों पहले मेरा ऑटोमोबाइल का जो इंश्योरेंस था वो ड्यू था और मैं उस ऑटोमोबाइल इंश्योरेंस को भरने की कोशिश कर रहा था और उनके कोट्स अलग अलग जगह के ऊपर देख रहा था। मैंने दो चीजों को समझा कि इंश्योरेंस हमें क्यों चाहिए। मैं अपनी जेब से कभी पैसा देना नहीं चाहता, कोई भी इंसान नहीं देना चाहता, मगर क्योंकि ये कानून है इसलिए हमें ये करना पड़ता है। आज तक कभी मैंने शायद क्लेम भी नहीं लिया होगा। सो ये ऑटोमोबाइल का इंश्योरेंस का कानून है तो इसलिए मेरे को ये इंश्योरेंस करना था। मगर जब मैं ये इंश्योरेंस को भर रहा था तो मैं इसके जो टर्म्स के, जनरली हम इतने लंबे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं, इनको कोई पढ़ता नहीं है, मगर अचानक से ना आपको जब रात को ज्यादा <laughs> नींद नहीं आ रही होती है तो आप सोचते हैं कि कैसे अपने आप को नींद दिलाए, तो आप ये टर्म्स एंड कंडीशंस कई बार पढ़ने लगते हैं। तो मेरे साथ भी रात को मैं अकेला बैठा हुआ था और मैं चूज कर रहा था कि कौन सी कंपनी को लूं और कौन सी कंपनी को नहीं लूं। सो मैंने सोचा थोड़ा सा टर्म्स एंड कंडीशंस को मैं पढ़ लेता हूं। सो जो इंश्योरेंस का मतलब है वो दो अलग अलग शब्द मेरे पास आए, एक है इंश्योरेंस, एक है एश्योरेंस। और इस बार मैंने अपने व्हीकल का इंश्योरेंस नहीं कराया, एश्योरेंस कराया। क्योंकि इंश्योरेंस जो होता है ना, इंश्योरेंस बड़े लिमिटेड लाइबिलिटी के साथ होता है। सपोज आपकी गाड़ी की कीमत 100 रुपए है और आपने उसका इंश्योरेंस कराया, तो जो इंश्योरेंस कंपनी है तो वो बोलती है कि हमारी जो लाइबिलिटी है ना वो खाली 70 रुपए तक की है, और उसके बाद जो भी कंप्यूटेशन का और जो भी फाइल का खर्चा, अगर आपका खुदा ना खास्ता कभी आपका एक्सीडेंट हो गया तो वो जो कंप्यूटेशन का खर्चा है ना वो हम आपको नहीं देंगे, वो आपको अपनी जेब से लगाना पड़ेगा, या हम आपको अगर देंगे तो आपके पैसे में से काट के देंगे। तो सब फर्ज करिए अगर आपकी गाड़ी की कीमत 100 रुपए है तो 100 रुपए की जगह आपको और जो इंश्योरेंस हुआ है वो 70 रुपए का हुआ है, और आपकी गाड़ी को खुदा ना खास्ता चोट लगती है, एक्सीडेंट होता है, तो आपको 70 नहीं मिलते, आपको शायद 60 रुपए मिलते हैं। यहाँ पे कुछ लोग हैं जो इंश्योरेंस जो इंडस्ट्री है उससे ताल्लुक रखते हैं, वो मेरे को बेटर ऑफ कर सकते हैं। I am not a insurance person. मगर मैंने वहां पे एक शब्द पढ़ा, एश्योरेंस। वहां पे हमने एक शब्द पढ़ा एश्योरेंस, कि इंश्योरेंस से बढ़कर भी कुछ है। हाँ, कि हम आपकी जो तकलीफ है उसमें हम सहभागी होंगे, और ये जो उसको देने में, उसके रिम्बर्समेंट में जो अकाउंटिंग का खर्चा आएगा, जो सर्वे का खर्चा आएगा, वो भी हम लेंगे। मैंने फटाक से सोचा, मैं इंश्योरेंस क्यों कराऊं जब एश्योरेंस मेरे पास अवेलेबल है।
हम कई बार जब चर्चेस में जाते हैं या किसी धर्म स्थल पर जाते हैं, हम इंश्योरेंस की प्रतिक्रिया से जाते हैं। कुछ लोगों का रिश्ता जो आज परमेश्वर के साथ हो गया है वो एक इंश्योरेंस का हो गया है, क्योंकि हम मुसीबतों में से होकर गुजर रहे हैं, हम ट्रायल्स में से एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक ट्रायल्स में से होकर गुजर रहे हैं और हमारी जिंदगी खाली ट्रायल्स की जिंदगी बन गई है। तो हमको लगता है कि किसी तरीके से मैं अपने आप को इंश्योर कर लूं, किसी तरीके से शायद चर्च जाके थोड़ा सा आराधना करके, थोड़ा सा कुछ और काम करके मैं अपने आप को इंश्योर कर लूं, डैमेज कंट्रोल कर लूं। मगर मैंने आपको आज एक चीज बताता हूं कि there is an assurance with Jesus. Jesus केवल डैमेज कंट्रोल नहीं करता है, there is more, there is more to it, there is more to it. जैसे कि हमने इब्रानियों की कलीसिया को पढ़ा कि वो अपना पैसा लुटा रहे थे, वो अपनी जिंदगियों के साथ खेल रहे थे। फॉर what? उस कवनेंट के प्रतिफल को पाने के लिए, उस प्रतिज्ञा को पूरा होते हुए देखने के लिए। There is something more. कोई इतना बेवकूफ नहीं है कि वो अपने आप को कोड़े खिलवाएगा, कोई इतना बेवकूफ नहीं है जो सोशली ऑस्ट्रसाइज हो जाएगा, कोई इतना बेवकूफ नहीं है जो अपनी सारी संपत्ति को लुटने देगा और फिर भी आनंदित रहेगा। There is something to it that was there. और ये मेरे अंदर ये बात कई दिनों से चल रही थी कि ये दीवानों की एक कलीसिया है, ये दीवाने हैं। अगर आप इनको देखें तो ये दीवाने हैं, ये अपनी जान की परवाह नहीं कर रहे, अपने पैसे की परवाह नहीं कर रहे। ये कौन लोग हैं? मैं इनसे मिलना चाहता हूं, ये है कौन? और मैं Bible को खंगालने लगा। सबसे पहला नाम जो मेरे सामने आया वो अब्राहम का था। उसको अपनी आशीष मिल चुकी थी। हम में से बहुत सारे लोग चर्च में केवल आशीष पाने के लिए आते हैं। अब्राहम को इसहाक मिल चुका था, अब उसको परमेश्वर से साथ कोई लेना देना नहीं था। जो परमेश्वर ने उसकी जिंदगी में वायदा दिया था वो पूरा हो गया था। परमेश्वर अब्राहम को कहता है अपने बेटे को चढ़ाने जा। वायदा पूरा होने के बाद भी आदमी सही में पागल होना चाहिए कि अपने बेटे को चढ़ाने चला जाता है। यीशु मसीह अब्राहम को तो बोलता है कि अब्राहम ने मेरे को देखा। अगर ये ओबीडियंट नहीं होता तो वो मेमना उसको झाड़ियों में फंसा हुआ नजर नहीं आता। अगर आप मेमने को जानते हैं, वहां पे शब्द लिखा है रैम। रैम एक ऐसा भेड़ होता है जो पहाड़ों पर रहता है और उसको झाड़ियों में फंसना उसके नेचर के खिलाफ है। यीशु मसीह अब्राहम के बारे में बोलता है कि अब्राहम ने मुझे देखा। अब्राहम और जीसस के बीच में हजारों साल का डिफरेंस है। और अब्राहम क्योंकि अपने बेटे को उस पर्वत के ऊपर ले जाता है बलि करने के लिए, वहां पे वो उस मेमने को देखता है जो झाड़ी में फंसा हुआ है। This is faith. शायद हम कई बार परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मान रहे हैं, शायद हम कई बार टूटे अधूरे मन से चर्चेस में जा रहे हैं, शायद हम कई बार अधूरे मन से आराधना कर रहे हैं, क्योंकि हम केवल इंश्योरेंस तक देखते हैं। मगर मैं आज आपको बताता हूं, परमेश्वर के साथ अश्योरेंस पॉसिबल है। अगर आप मेरे साथ हैं तो आप इस बात को जानेंगे कि कैसे शद्रक, मेशक और अबेदनगो एक पूरे देश के से पंगा लेते हैं।
एक पूरे साम्राज्य से, बाबिलोनियन साम्राज्य से, जो रूथलेस साम्राज्य है, उनके सामने कह देते हैं कि मैं इन मूर्ति के सामने झुकने नहीं वाला। नबूकदनेस्सर को गुस्सा आता है, वो कहता है 7 गुना ज्यादा इस भट्टी को तपकाया जाए। तपाया जाता है 7 गुना ज्यादा। Bible बताती है उनको 7 गुना जो उनको डालने गए थे वो तक झुलस गए और वो वापस ना लौटे। मगर शद्रक, मिशेद एंड अबेदनगो का एक बाल भी बांका नहीं हुआ। Bible बताती है जब नबूकदनेस्सर ने उस भट्टी के अंदर देखा तो उनको चौथा आदमी नजर आया, परमेश्वर का पुत्र। वो कहता है परमेश्वर का पुत्र वहां घूम, जो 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 घमंडी ताकत के नशे में चूर है, एक ऐसे आदमी की है जो अपने इन तीनों को चींटियों की तरह मसल रहा है, क्योंकि ये विश्वास पर खड़े रहे, ये test में पास हुए, इनके साथ परमेश्वर का पुत्र नजर आया। मैं आपको बता रहा हूं, जो test में से आप होकर गुजर रहे हैं, don't flinch, अपनी पलक झपकाए नहीं, आप खड़े रहें, क्योंकि परमेश्वर का कहता है कि तेरे साथ है नासरी, वो तुझे छोड़ेगा नहीं, वो कभी तुझे त्यागेगा नहीं। कई बार हम क्या कर रहे हैं, that आप अपना एड्रेस उस test में बना लेते हैं। test टेम्पररी है। मैं कुछ बातें test के बारे में बताता हूं कि test कम टेम्पररी है, क्लासरूम्स are permanent. जो test का जो मौसम होता है, आप हमेशा test देते नहीं रहेंगे, आप हमेशा test के हालत में नहीं रहेंगे। test एक सीजन की बात है। जिस हालात में से आप होकर गुजर रहे हैं, it is just about a season, it's just about a season, उससे ज्यादा की बात नहीं है। It's just about a season, उससे ज्यादा की बात नहीं है। Just wait, be patient. जैसा इस इब्रानियों के 10 के 32 के से लिखा हुआ है, बी पेशेंट, ये test गुजर जाएगा। क्योंकि जब कभी भी हम test में से होकर गुजरते हैं, हम सोचते हैं कि हम उसी लेवल पर रहने वाले हैं। मैं आपको बता रहा हूं, अगर आप काले हैं, गोरे हैं, विश्वास में नए हैं, पुराने हैं, मोटे हैं, पतले हैं, आप अमीर हैं, गरीब हैं, पढ़े लिखे हैं, अनपढ़ हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप test में से होकर गुजर रहे हैं, you are about to encounter a promotion. आपको प्रमोशन मिलने ही वाला है। मगर सवाल यह है कि आप उस test को फेस कैसे करते हैं। कई बार हम test में से भागने की कोशिश करते हैं, कई बार हम test में नकल करने की कोशिश करते हैं। मगर मैं आपको बता दूं, आपके test, अगर शायद आप एक कमरे में रहते हैं, एक परिवार में हैं, मगर आप अगर एक हालात में भी हैं, तो test में जो ओवरकम, जो आउटकम्स हैं वो अलग अलग हैं, वो अलग अलग हैं। एक क्लास में शायद 10 बच्चे पढ़ते हैं, 10 बच्चों को एक ही test का रिजल्ट में एक ही क्वेश्चन पेपर मिलता है, मगर दसों के नंबर अलग अलग रहते हैं। How do you respond to that test? How do you respond to that test? यीशु मसीह की जिंदगी को हम देखते हैं, हमको लगता है कि वो ये केक वॉक होना चाहिए, मगर ये केक वॉक नहीं था। वो 12 साल की उम्र से उसको तिरस्कार झेलना, उसके पैदा होने से ही उसको तिरस्कार झेलना पड़ रहा था।
वो सलीब तक जाते जाते जिन लोगों को वो बचा रहा था वो लोग उसको सलीब पर चढ़ा रहे थे। जिन लोगों को वो बचाने की कोशिश कर रहा था वो उसका मजाक बना रहे थे। उसके कपड़े, उसके अपने खुद के चेले वो उसके साथ नहीं रहे। उसके जब उसने अपनी सेवकाई स्टार्ट करी तो उसके भाई बहन उसके साथ नहीं थे। इतना उसको रिजेक्शन मिला। ये test नहीं है तो क्या है? मगर फिर भी उसका एटीट्यूड चेंज नहीं होता। वो कहता है, ए खुदावंद इन्हें माफ कर, ए खुदावंद। कई बार हम test में पढ़ के कड़वे हो जाते हैं। कई बार हम test में पढ़ के एक बड़ा सख्त रुख इख्तियार कर लेते हैं। test को आपको बदलने मत दीजिए। test आपके प्रमोशंस के लिए है, आपके एटीट्यूड को चेंज करने के लिए नहीं है। अभी हमारा इंटरनेट बंद हो गया, मगर मैं I am ready to preach. अगर if there is something that God has put in my heart, अगर उसको एक आदमी को बताना है, 10 आदमी को बताना है, 10,000 आदमी को बताना है, अगर कोई नहीं है तो चींटियों को बताना है, पेड़ों को बताना है, मेरा एटीट्यूड सेम रहता है। Because that's what God has taught me to do. यही परमेश्वर ने करने के लिए मुझे पैदा किया है। Technology no technology, people no people, मैं खाली चेहरों को प्रचार कर सकता हूं। परमेश्वर ने इसके लिए मुझे खड़ा किया है। जब हम test में पढ़ते हैं तो test की एक कहानी हम सुनते हैं प्रेरितों के काम 2 के अंदर। प्रेरितों के काम 2 के अंदर हम देखते हैं कि एक ऐसी चर्च है जिसमें 120 आदमी छुप के, डर के एक कमरे में बैठे हुए हैं और दुआ बंदगी कर रहे हैं, क्योंकि परमेश्वर ने उनको ऐसा करने को कहा है। जब यीशु मसीह स्वर्ग में उठा लिए जा रहे थे तब उन्होंने अपने चेलों को कहा कि यरूशलेम में बने रहो और प्रार्थना करते रहो कि मैं तुम्हारे लिए एक मददगार भेज रहा हूं। 120 बंदे एक कमरे के अंदर प्रार्थना कर रहे हैं, छुपे हुए हैं। मैं थोड़ा सा समझने में इसको बड़ा बड़ा तकलीफ होगा अगर आप समझें कि 120 बंदे एक कमरे में कैसे छुपे हुए हैं। शायद किसी ने इसके बारे में आज तक प्रचार नहीं किया, मगर आप 120 बंदों के साथ एक कमरे में एक दिन तक रुक के दिखाइए। इनको दीवानगी कहते हैं। ये दीवाने थे, ये दीवाने थे, ये जानते थे कि ये जो test है ये कुछ भी नहीं है, ये निकल जाएगा। और जैसे ही ये 120 बंदे एक साथ प्रचार करने लगते हैं, the victims become the victor. अचानक से आसमान खुल जाता है और पवित्र आत्मा इनके ऊपर उतर आती है। ये सामर्थ को देखते हैं। ये कल तक छुप रहे थे, ये पीटर भाग रहा था, अचानक पीटर आत्मा में भर जाता है और आत्मा में भरकर कहता है कि परमेश्वर की आत्मा हमारे ऊपर काम करने वाली है। ये परमेश्वर की आत्मा हमारे ऊपर उतरी है और वहां पे 3000 रूहें बचाई जाती हैं। जो test आपकी जिंदगी में हो रहे हैं वो एक टेस्टिमनी लाने के लिए है।
जिस हालातों से, जिन मुसीबतों में से आप होकर गुजर रहे हैं, वो परमेश्वर की एक गवाही लाने के लिए है। आप उन test को छोटा मत समझिए। The test will bring in a testimony. जो test आप होकर गुजर रहे हैं वो टेस्टिमोनी लेकर आएंगे। Don't flinch, don't move, don't try to cheat, don't try to copy. आप खड़े रहिए, आपका मददगार आपके बगल में है। उसने आपको छोड़ा नहीं है। He is a good teacher. वो अच्छे से सिखाता है। आपके test आपको कुछ ना कुछ सिखा के जा रहे हैं। आपके test आपकी जिंदगी को नेक्स्ट लेवल पर लेके जा रहे हैं। I am believing, I am prophesying. मैं ये प्रोफेसी कर रहा हूं, जो लोग आज मुझे सुन रहे हैं, जितने लोग ये test में से होकर गुजर रहे हैं, you are going to see the next level of miracle, you are going to see a next level of anointing, you are going to see a next level of breakthrough. आप अपनी जिंदगी में नेक्स्ट लेवल को देखने जा रहे हैं। परमेश्वर की आत्मा आपके साथ आज बात कर रही है। इसको हल्के में ना लीजिए। आप अपने test से निकलने की कोशिश कर रहे हैं, आप उससे भागने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आज आपको बोलता हूं, फेस देम। अगर आप तक मेरी आवाज पहुंच रही है, try and face them, try and face them. वो नासरी आपके साथ है, वो नासरी आपके साथ है। हम भागने के लिए नहीं बने हैं, हम उनको फेस करने के लिए बने हैं। दाऊद भाग सकता था, सिमशोन भाग सकता था, मगर वो खड़े रहे, और क्योंकि वो खड़े रहे, उन्होंने दुश्मनों के ऊपर फतह पाई। And I prophesy that you will stand the test. You will stand the test. ये आपका अपने विजिटिंग कार्ड पे इसको एड्रेस की तरह मत छापो। ये जैसे आया है वैसे जाने वाला है, मगर जब ये जाएगा आपको प्रमोशन देकर जाएगा। हालेलुया।